हेलो गाइस वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे वह आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे अरहमदलेला आपकी द्वाउं से मैं भी अच्छी हूं जैसे कि वीडियो के टाइटल में आपने देखा कि हम क्लास 12 का हेलो एलकेंस एंड हैलो एरींस के कन्वर्जन कर रहे हैं हमन आप सिक्स में आपको बनाना है बैंजिल अल्कोहल से बैंजिल अल्कोहल से फैनल एंपनील एंपनील एंपनोइक एसिद पांच एक्षिण अब्रैडी मैं इसकी वीडियो अप्रूट कर चुकी हूं जिन्होंने वह नहीं देखी हैं पहले चाहिए उससे देखने हैं साप म तो हमें बनाना है इसमें बैंजल अल्कोहल से पैनल एथनोइक एसड ओके बैंजल अल्कोहल यह हमारा CH2OH होता है यह हमारा बैंजल हो गया हमारा बैंजल अल्कोहल इससे आपको बनाना है एथनोइक एसड एथनोइक एसड इसमें कार्बॉक्सलिक एसड है ठीक है क्या है इसमें कार्बॉक्सलिक एसड में हम क्या लगाते हैं CWH ठीक है अब हमें इससे बनाना है सबसे पहले OH को हमें रिप्लेस करना है तो हम इसमें क्या करेंगे reaction कर देंगे SOCl2 चाहें आप SCL निकाल दो यहीं पर और SO2 निकाल देंगे इसमें कुछ नहीं करना आपको OH की जगाओ आप क्या ले लेंगे आपका CH2Cl ठीक है यह आपकी बन गया हमें बनाना क्या है इसमें अथनोई कैसिट बनाना यह आपका क्या बन गया ख्लोरो और यह क्या है आपकी बैंजल ठीक है आपको अब करनी है एल्कोहलिक KCN के साथ reaction इसमें क्या होगा? CEL निकल जाएगा आपका किसके साथ? के के साथ? मतलब आपका क्या निकल जाएगा? KCEL निकल जाएगा ये क्या आगया? इसकी जगा CN बचा, CN ही हाँ पर आजाएगा CH2 CN, ओके? आपको reaction करनी है इसकी दुबारा H प्लस H2O के साथ क्योंकि आपको बनाना है कार्बॉक्सलिक एसिद और कार्बॉक्सलिक एसिद में क्या लेते हैं आप? COOH, ठीक है? एज़ट बैंजन ऐसी बना देंगे हम CH2 ऐसी रहेगा ठीक है? ये कार्बन भी ऐसी रहेगा इसमें से क्या ले लेंगे हम? OOH क्योंकि हमें बनाना क्या है? एथनुएक एसिद तो ये हो गया 2-Fanil एथनुएक एसिद पोजिशन बताईए ये फैनल कौन सी पोजिशन पर है? 2 पर I hope आपके समझ में आ गया हो गया है यहां तक मैंने कोशिश किया है कि आपको easy से easy way में समझा सकों क्योंकि conversion बहुत ही कम अच्चे होते हैं जिनके समझ में आते हैं ठीक है? तो अब हम करते हैं next reaction जो कि NCRT question number 19 का 7 part है एथनॉल से आपको बनाना है एथनॉल अथनॉल मैथ एथ, और लगा हुआ है लबा अल्कोहल है एल्कोहल में हम OH लगाते हैं यह हो गया हमारा एथनॉल ठीक है? और इससे हमें क्या बनाना है? प्रोपेन नाइट्राईल तो पहले क्या करेंगे हम Phosphorus और Iodine की presence में reaction कर देंगे Iodine इसके साथ आ जाएगा यह आ गया CH3, CH2 and I ठीक है क्या बन गया यह Iodon Ethene ठीक है फिर इसके दुबारा reaction कर देंगे हम KCN KCN के साथ ठीक है इसके हम दुबारा reaction किसके साथ कर देंगे KCN के साथ अब क्या करेंगे हम इसमे KI तो साथ में निकल जाएगा साथ में यह आ जाएगा CH3, CH2 and CN Map, App, Prop Propane and this is Nitrile Propane, Nitrile ओके तो अब हम नेक्स्ट करेंगे अनिवीन से हमें बनानी है क्लोरो बैंजीन तो सबसे पहले हम अनिवीन लेंगे जब बैंजीन के साथ NH2 लगा हुआ होता है वो कहलाता है आपका अनिवीन ओके ठीक है बैंजीन के साथ जब अनिवीन लगा हुआ होगा तो वो कहलाएगा क्लोरो बैंजीन तो इसकी रियक्शन हम कर देंगे Na, No2 and Scl से ठीक है? Nitrogen हम यह आने लेंगे कितने हो गए हमारे? N2 और यहां आगया Cl तो क्या आगया है हमारा? N2 and Cl negative बाकि हमारा सब निकल गया तुबारा इसकी रियक्शन करेंगे CuCl के साथ and Scl के साथ यह Sand Mare Reaction भी क्या लाती है Sand Mare Reaction Naming Reaction भी है यह Sand Mare Reaction ठीक है? इसमें यह निकल जाएगा बन गए आपकी Clorobandrine यही बनाने की हमें ठीक है? Next step की 2-Clorobutane से आपको बनाना है 3-4-Dimethylhexene 2-Clorobutane chlorine किस पोजिशन पर है? 2 यह लगा ले ले लेंगे CH3 CH CH2 and CH3 2-Position पर है यही लगा देते हैं CH2 यह होगा 2-Clorobutane यह बहुत एजी र्यक्शन है क्योंकि यह वोट्स रेक्शन के तरो होगी आपकी ठीक है? इसमें रेक्शन कर देंगे N.E.S. ठीक है कौंसी रियक्शन है इस हमारी वुड रियक्शन भी हो तरह में तो हम लिए क्षिस किया नमचरी करें करें 1, 2, 3, 4, यह 4 है, इसमें क्या करेंगे, हम number of carbon का क्या कर देते हैं, double कर देते हैं, तो पहले तो आप 3, 4 पर dimethyl लेना है और हमें hexane लेना है, CH3, CH2, CH3 हो गए हमारे, CH, CH2 and CH3, 3, 4 पर dimethyl है, मतलर यहां पर और यहां पर, methyl लगा दिया हमने, number of carbons यहां कितने थे, 1, 2, 3, 4, य double हो गई, तो गूर्स रेक्शन में क्या करते हैं, यह कितने हो जाते हैं, double हो जाते हैं, बन गया हमारा 3, 4 dimethyl hexyl, I hope आपकी समझ में हो गया होगा, next day आपकी 2 methyl propane, 2 chloro 2 methyl propane, ठीक है, तो सब से बहले हम 2 methyl propane लेंगे, 2 methyl, 2 chloro propane, CH3, C, double bond CH2, क्योंकि दो पर मैथल है, तो दो पर हम मैथल लगा देंगे, यह हो गया, 2 methyl propane, ठीक है, डीक्शन हो जाएगी, SCL के presence में, और यह रूल है, मर्कॉनिकॉफ एडिशन, इसमें बस एड़ करना है आपको, इसमें सिबसे पहले double bond है, सिंगल bond में दूट जाएगा, और आपका जो CL है, वह यहाँ जाएगा, यह हो गया, आपका CH3, CH3, बाकि एज़ रहेगा सब, स्क्लोडीन एड हो जाएगा, बन गया 2 chloro, 1, 2, इसकी बोजिशन बता दी, 2 पे लोरो है, टूपर मैथिल भी है, मैथ एड़ प्रोप, प्रोपीन, हमें यही बनाना था, यह हमारी tan complete हो गई है, conversion, जिसमें मैं 5 पार्ट आपकी एक वीडियो फर्स पार्ट में बता चुकी हूँ, 5 मैंने ये करा दी है, डेली 5 में अप्लोड करूँगी, प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, थैंक यू,